नमस्कार दोस्तों, एन ASHOK ETUTOR YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको GST से संबंधित ऐसे 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर बताने जा रहे हैं जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं के हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, जैसा सभी जानते हैं कि हमारे देश में 1 जुलाई 2017 से GST लागू हो गया है और अब जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होंगे, एसएससी, सीजीएल, रेलवे, जितने भी एग्जाम्स होने वाले हैं प्रतियोगी, प्रतियोगी परीक्षा हमारे देश में, उन सभी में GST से रिलेटेड निश्चित ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो में हमने ऐसे 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर्स का समावेश किया है। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं GST से रिलेटेड 20 Important Questions और उनके आंसर्स के बारे में यह वीडियो। दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो है GST संबंधित कि सबसे पहले विश्व के किस देश में GST लागू हुआ था। तो दोस्तों इसका आंसर है विश्व में सबसे पहले GST लागू हुआ था वो हुआ था फ्रांस देश में और यह उन्नीस सौ चौवन में लागू हुआ था। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर सेकंड, भारत में GST कब लागू हुआ? दोस्तों इसको सभी जानते हैं, भारत देश में GST लागू हुआ है जो हुआ है 1 जुलाई 2017 से हमारे भारत देश में GST लागू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड आता है, भारत में सबसे पहले GST पारित करने वाला कौन सा राज्य या कौन सा स्टेट है? दोस्तों इसका आंसर है हमारे भारत देश में सबसे पहले जिस राज्य ने GST पास किया, पारित किया, लागू किया वो है आसाम। आसाम ने सबसे पहले GST पास किया, पारित किया। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, GST का फुल फॉर्म क्या है? दोस्तों सभी जानते हैं GST का फुल फॉर्म है Goods and Service Tax है। क्वेश्चन नंबर फाइव आ सकता है, GST कितने प्रकार के हैं? तो दोस्तों GST तीन प्रकार के हैं जो कि SGST, CGST, IGST। SGST का फुल फॉर्म है state goods and service tax, CGST का फुल फॉर्म है central goods and service tax और IGST का फुल फॉर्म है integrated goods and service tax. Question number six बनता है, GST की दरें कितनी हैं, क्या रेट्स है GST टैक्स की? तो दोस्तों इसका आंसर है GST की पांच दरें डिसाइड हुई हैं जो कि जीरो परसेंट, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट हैं। क्वेश्चन नंबर आता है सेवन, दोस्तों gst bill को हमारे भारत में राष्ट्रपति जी ने कब मंजूरी दी थी? तो इसका आंसर है 8 सितंबर 2016 को भारत के राष्ट्रपति ने gst bill को मंजूरी दे दी थी। क्वेश्चन नंबर आठ बनता है, GST किस तरह का टैक्स है? दोस्तों सभी जानते हैं GST एक इनडायरेक्ट टैक्स है या यूं कहें यह एक अप्रत्यक्ष टैक्स है। क्वेश्चन नंबर नाइन बनता है, भारत में सर्वप्रथम gst bill का प्रारूप तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों इसका आंसर है पश्चिम बंगाल के तत्कालीन जो वित्त मंत्री थे आसीम दास गुप्ता, आसीम दास गुप्ता जी थे, वह gst bill के फर्स्ट जो समिति थी उसके अध्यक्ष थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, भारत में GST काउंसिलिंग के चेयरमैन कौन है? तो दोस्तों इसका आंसर है वित्त मंत्री GST काउंसिलिंग के चेयरमैन हैं। नेक्स्ट, भारत में GST सबसे पहले कब प्रस्तावित किया गया? तो दोस्तों आंसर है सन 2002 सन 2000 में भारत में GST सबसे पहले प्रस्तावित किया गया था। और इस क्वेश्चन नंबर 12 है, GST नेटवर्क के साथ जुड़ी भारत की दो बड़ी आईटी कंपनी कौन कौन सी हैं? तो दोस्तों इसका आंसर है इन्फोसिस और विप्रो, जो दो बड़ी आईटी कंपनीज हैं वो GST नेटवर्क के साथ कनेक्टेड हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह है, GST प्रशासन के लिए किस नाम से पोर्टल तैयार किया गया है? तो दोस्तों इसका नाम है GST प्रशासन के लिए जो पोर्टल बनाया गया है उसका नाम है जीएसटीएन पोर्टल। क्वेश्चन नंबर आता है चौदह, भारत में GST रजिस्ट्रेशन नंबर कितने डिजिट का है? तो दोस्तों इसका आंसर है पंद्रह डिजिट का जीएसटीएन नंबर है। क्वेश्चन नंबर आता है पंद्रह, भारत में वार्षिक टर्नओवर की वह लिमिट जिसके ऊपर कारोबारियों को GST रजिस्ट्रेशन और GST भुगतान करना होगा, दोस्तों वह लिमिट है 20 लाख रुपए और विशेष राज्य जो स्पेशल कंट्री है उनमें 10 लाख रुपए का टर्नओवर लिमिट के बाद GST पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना और GST पे करना कंपलसरी है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत GST का गठन किया गया? तो दोस्तों इसका आंसर है अनुच्छेद 279 ए के तहत GST का गठन किया गया। क्वेश्चन नंबर सत्रह आता है, संविधान के वह संशोधन जिसके तहत GST पारित किया गया। तो दोस्तों इसका आंसर आता है संविधान का 122वें संविधान के 121वां संशोधन जिसके तहत GST पारित किया गया है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर आता है अठारह, GST bill राज्यसभा और लोकसभा में पारित कब किया गया था, उसकी डेट क्या है? तो दोस्तों तीन अगस्त और आठ अगस्त 2016 को GST bill राज्यसभा और लोकसभा में पारित किया गया। क्वेश्चन नंबर आता है 19, GST में लगभग कितने टैक्स को समाहित किया गया है? तो दोस्तों इसका आंसर है GST में लगभग 17 टैक्स और 23 अधिभार जिनको सेस बोलते हैं को समाहित किया गया है। क्वेश्चन नंबर आता है 20, किस मानव पेय को GST से बाहर रखा गया है? तो दोस्तों इसका आंसर है शराब, दारू। और क्वेश्चन नंबर 21 आपके लिए है। दोस्तों आपको ये वीडियो और वीडियो में बताई गई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं, जरूर बताएं। और इसका आंसर आपको देना है, जवाब देना है, कमेंट करके दीजिए। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो GST Related 20 Important Questions और आंसर्स की वीडियो, जिसके अंदर हमने ऐसे 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को समाहित किया जो कि अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आगे पूछे जाएंगे और पूछे जाने वाले हैं। यदि वीडियो में बताई गई यह जानकारी GST रिलेटेड ये क्वेश्चंस आंसर्स की यह वीडियो आपको पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और इसी प्रकार की अगली वीडियो और इंटरेस्टिंग वीडियो अपडेट्स की जानकारी के लिए आप हमारे इस ASHOK ETUTOR यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।